नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग एक महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं। पिछले 15-20 दिनों के दौरान मैंने बहुत सारे बुनकर दोस्तों से बात करी। उनमें से एक दोस्त ने बताया कि पिछले वर्ष उसने जितनी उम्मीद करी थी कि उसकी आय होगी, एक बहुत बड़े रिटेल बायर के साथ में वो काम कर रहा था, लेकिन उतनी उसकी आय नहीं हुई। उसने उम्मीद करी थी कि साल के आखिरी में उसके पास पंद्रह से अठारह हज़ार रुपये के आसपास का पैसा लाभ का बचेगा, मगर उसके पास लगभग दो ढाई हज़ार रुपये ही बचा। तो मैंने उससे विस्तृत रूप से, डिटेल रूप से बात करने की कोशिश करी कि ऐसा क्यों हुआ होगा। जब उससे चर्चा करी तो मैंने पूछा कि आप जब कीमत निकालने की कोशिश कर रहे थे, जिस कीमत पर आपने उस रिटेलर को जिसने आपसे सामान खरीदा उसको जब आपने बिक्री करी तो उस कीमत का निर्धारण आपने कैसे किया? तो उस दोस्त ने बताया कि उसने धागे की कीमत ले ली, उसने कलर की कीमत ले ली, डाइंग करने की कीमत ले ली, उसने वॉर्पिंग के खर्चे उसमें जोड़ लिए, उसके अलावा उसने थोड़ा बहुत वेस्टेज का खर्चा जोड़ा और उसके बाद उसने उसकी उसमें पंद्रह परसेंट का मार्जिन जोड़ के बायर को दे दिया। आ, फिर मैंने उस जब कीमत को देखा जो उस तरीके से उसने निकाला कागज़ पे, तो मैंने उससे और चर्चा करी कि इसमें क्या-क्या और खर्चे थे जो उस दोस्त ने डालने में गलती कर दी थी। हम लोग ज़्यादातर क्या करते हैं कि हमारे सामने जो खर्चे हमें दिख रहे होते हैं उन सब खर्चों को हम शामिल कर लेते हैं, मगर बहुत सारे ऐसे खर्चे हैं जो शायद दिखते नहीं हैं और हम इस वजह से उन्हें शामिल नहीं कर पाते। तो अभी हम इस वीडियो के माध्यम से उन खर्चों के बारे में समझने की कोशिश करेंगे और फिर ये देखेंगे कि ऐसा करना ज़रूरी क्यों है। आ, सबसे मुख्य चीज़ जो हमें सबसे सामने दिखती है आ, जब भी हम कोई कपड़ा बनाने जा रहे होते हैं उसमें धागा, धागा किस काउंट का है, धागा कौन सा है, कॉटन का है, वूल का है, लिनन का है, सिल्क का है, सिल्क में कौन से प्रकार का है, अगर कॉटन का है तो कॉटन में कौन से काउंट का है, इसका कीमत पे बहुत बड़ा असर पड़ता है। तो आपने वो धागा लिया कहाँ से है वो भी उस बात को निर्धारित करेगा कि कीमत पर असर क्या है। धागा किस ग्रेड का लिया है आपने, कॉम्ड है कि कार्डेड है, वो भी उसकी कीमत को अंतर लाएगा। आ, इसके अलावा जो चीज़ हमें देखने की ज़रूरत होगी कि, कि हम डाइंग जो करवा रहे हैं, रंगाई जो करा रहे हैं, वो कैसी करा रहे हैं। वो केमिकल डाइंग है, केमिकल में नेप्थॉल है, रिएक्टिव है, azo based dye, azo free dyes है, या हमने उसमें नेचुरल डाइंग करवाया, नेचुरल डाइंग हमने कच्चा कराया है या पक्का कराया है, वो उसकी कीमत पे बहुत बड़ा अंतर डालता है। इसके अलावा जो फैक्टर अंतर डालता है, जो कारक अंतर डालता है, जो हमने प्री लूम में बाकी खर्चे किए, ड्राफ्टिंग से रिलेटेड, डेंटिंग से रिलेटेड, बॉबिन फिलिंग से रिलेटेड, ये सब जो प्रकार के खर्चे हैं प्री लूम के जितने भी खर्चे हम करते हैं, होता ये है कि घर में घर के परिवार के हमारे बाकी सदस्य इन कामों को कर देते हैं, तो कहीं ना कहीं हम इन खर्चों को शामिल करना छोड़ जाते हैं। इन खर्चों को अगर हम शामिल नहीं करते हैं, मान लीजिए कि घर का सदस्य बीमार हो गया, आपको इस काम को बाहर कराना पड़ा, तब तो आपको इसकी कीमत ज़रूर देनी होगी। तो आपको देखना चाहिए कि आपके गांव में, आपके क्लस्टर में इन काम को जो लोग बाहर से करा रहे हैं उस खर्चे, उसका क्या खर्च आता है, उस खर्च को भी आपको अपनी costing में, अपनी मूल्य निर्धारण में जोड़ना चाहिए। इसके अलावा आप जब घर में काम कर रहे हैं तो आपने अपने घर के जो मकान का उपयोग किया, बिजली का उपयोग किया, पानी का उपयोग किया, इसका भी आपको एक छोटी कीमत का निकालना चाहिए कि अगर मैं साल भर में 2000 मीटर कपड़ा बुनता हूँ या 500 मीटर कपड़ा बुनता हूँ तो ओवर पूरा खर्चा मेरा कितना पड़ता है। साल भर में क्या मेरा बिजली का बिल पाँच हज़ार रुपये आता है, दस हज़ार रुपये आता है, जितना भी बिजली का बिल आता है उसका मेरा खुद निजी उपयोग के लिए कितना है और काम के लिए कितना उपयोग पड़ता है, उसको भाग दे के मैं निकाल, मुझे हमें निकालने की कोशिश करनी चाहिए कि उसका हमारी कीमत पर क्या असर पड़ेगा। इस तरीके के बहुत सारे कारक हैं जो हमें इसमें जोड़ना चाहिए। इसके अलावा बहुत ही ज़रूरी है कि हम देखें कि इस कारक के ऊपर जो हमारे खर्चे हुए, खर्चे के ऊपर हम लाभ कितना चाहते हैं, उस लाभ को हम ज़रूर जोड़ें। जब हम ऐसा करते हैं तब शायद हमारे पास एक सही कीमत निकल कर आती है। इसमें सबसे महत्वपूर्ण है, जब हम धागे को डाल रहे होते हैं तो धागे का वजन ईपीआई और पीपीआई, ये शब्दों पर आप मत जाइए, इन शब्दों का वीविंग का जब वीडियो आएगा, वीविंग टेक्निक्स का, उसमें आप इनके बारे में डिटेल में देखेंगे। उसको आपने किस तरीके से हिसाब लगाया है जिसकी वजह से आपका जो कपड़े का वजन आपने लिया और वजन के हिसाब से आपने धागे का कीमत का निर्धारण किया, वो सही हुआ है या नहीं हुआ है। अगर वो नहीं हुआ है तो मान लीजिए आपने पाँच मीटर कपड़ा बेचा तो शायद कम नुकसान हुआ, लेकिन अगर आपने पचास मीटर कपड़ा बेचा तो शायद आपका ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो इन सब कारकों को हमें बहुत ध्यान से देखना, इसे हम आगे आने वाले वीडियोस में देखेंगे और समझने की कोशिश करेंगे कि हम इसको किस तरीके से बहुत सामान्य रूप से हिसाब में ले सकते हैं ताकि गलतियां ना हों। एक और महत्वपूर्ण कारक जो होता है जब हम अपनी मूल्य निर्धारण कर रहे होते हैं कि हम किसे बिक्री कर रहे हैं, हम एक रिटेल बायर को बिक्री कर रहे हैं किसी एग्जीबिशन में जाके, या हम एक बिजनेस बायर को बिक्री कर रहे हैं। बहुत सामान्य सी बात है कि जिस रेट पर हम बिजनेस बायर को देंगे शायद उस रेट पर हम रिटेल बायर को नहीं देंगे, क्योंकि हम एग्जीबिशन में जाएंगे तो हमारे और भी खर्चे होंगे जिन्हें हमें जितना भी हम उत्पाद लेके जा रहे हैं उसमें उन खर्चों को जोड़ना पड़ेगा। इसी तरीके से एक और बहुत महत्वपूर्ण बात होती है कि आप मान लीजिए कि आपके यहाँ ताना लगता है पचास मीटर का, लेकिन किसी बायर ने आपको ऑर्डर दिया दस मीटर का। अब ये जो आपकी मिनिमम ऑर्डर क्वांटिटी थी, कम से कम आप पचास मीटर का ताना लगाते तो आपका जो प्री लूम का खर्चा था उसके हिसाब से आपके सामान की कीमत मान लीजिए चार सौ रुपये मीटर पड़ती। लेकिन अब चूंकि बायर ने आपको कम मीटर का ताना दिया तो आपको ना नहीं करना है बायर को, लेकिन अब आपको देखना है कि ये जो एक्स्ट्रा खर्चा आएगा आपका जो प्री लूम का, उसको आप सैम्पलिंग फीस के माध्यम से किस तरीके से बायर को रिक्वेस्ट करेंगे कि बायर आपको सैम्पलिंग फीस का खर्चा दे, ताकि आपका जो खर्चा हो रहा है प्री लूम में और जो खाली बैठने का समय जाएगा छोटा ताना लगाने के कारण, उसकी कीमत का समुचित रूप से वो आपको पेमेंट कर सके। ये बहुत सारे कारक हैं जो हमें देखने होंगे और समझना होगा। इस वीडियो को समाप्त करने से पहले मैं आपको दो शब्द बताना चाहूँगा जिनको अंग्रेज़ी की भाषा में costing और pricing बोलते हैं। बहुत सारे बुनकर दोस्त आज भी इन दोनों शब्दों के बीच में कंफ्यूजन रखते हैं।
Costing में आप वो सब कारक लेते हैं जो आपके खर्चे में आए। Pricing में आप उन सब चीज़ों को लेने की कोशिश करते हैं जहां पर इन खर्चे के ऊपर जो आप लाभ, प्रॉफिट या सरप्लस जोड़ना चाहते हैं वो आता है। अगले वीडियो में हम देखने की कोशिश करेंगे pricing कैसे अलग-अलग तरीकों से अलग-अलग लोग करते हैं, उनमें से कौन सा तरीका है जो हमारे उपयोग का होगा। उसके बाद तीसरे वीडियो में हम देखेंगे कि costing अगर हमें करनी है कंप्यूटर के माध्यम से, मोबाइल के माध्यम से या कैलकुलेटर के माध्यम से, तो हम किस तरीके से कर सकते हैं। धन्यवाद।